आज भारत जब अपना टीर काक्रान अभ्यान शुरू कर रहा है तो मैं उन दिनों को भी याद कर रहा हूं। कोरोना संकड का वो दौर जब हर कोई चाहता क्या कि कुछ करें लेकिन उसको उतने रास्ते नहीं सुचते थे। सामान्य तोर पर बिमारी में पूरा परिवार बिमार व्यक्ति की देख भाल के लिए जुड जाता है। लेकिन इस बिमारी ने तो बिमार को ही अकेला कर दिया। अनेकों जगह पर छोटे छोटे बिमार बच्चों को मा से दूर रहना पड़ा। मा परेशान रहती थी, मा रोती थी, लेकिन चाकर भी कुछ कर नहीं पाती थी। बच्चे को अपनी गोद में नहीं ले पाती थी। कहीं बुजुर्ग पिता, अस्पतान में अकेले अपनी बिमारी से संगर्स करने को मजबूर थे। संतान चाहकर भी उसके पास नहीं जा पाती थी। जो हमें छोड़ कर चले गए, उनको परंपरा के मताबिक वो बिदाई भी नहीं मिल सकी, जिसके वो हकदार थे। जितना हम उस समय के बारे में सोचते हैं, मन सिहर जाता है, उदास हो जाता है, लेकिन साथियों संकर के उसी समय में, निराशा के उसी बातावर में कोई आशा का भी संचार कर रहा था। हमें बचाने के लिए अपने प्राणों को संकर में डाल रहा था। हमारे डॉक्टर, नर्स, परामेडिकल स्टाफ, एम्विलर्स ड्राइवर, आशा वर्कर, सभाई कर्मचारी, पूलिस के साथ ही, और दूसरे फ्रंट लाइन वर्कर्स, उन्होंने मानवता के प्रती अपने दाइत्व को प्रात्विक्ता दी। इन में से अधिकाउश, तब अपने बच्चों अपने परिवार से दूर रहे, कई कई दिन तक घर नहीं गए, सेंक्रों साथी ऐसे भी है, जो कभी गर मापस लोटी नहीं आ पाई, उन्होंने एक एक जीवन को बचाने के लिए, अपना जीवन आहुद कर दिया, इसलिए आज कोरोना का पहला टीका, स्वास्थ सेवा से जूड़े लोगों को लगा कर, एक तरह से समाच अपना रून चुका रहा है, ये टीका, उन्हों सभी साथ्यों के प्रती, कृतग्य राष्ट की आदरांजली भी है, भायों और भेहनों, मानव इतिहास में, अनेक विपनाय आई, महमारी आई, बीशन युद्ध हुए, लेकिन कोरोना जैसी चुनवती की, किसी ने कलपना नहीं की थी, ये कि ऐसी महमारी थी, जिसका अनुभाव, ना तो साइंस को था, ना ही सोसाइटी को था, तमाम देशों से जो तश्वीर आ रही थी, वो खबरें आ रही थी, वो पूरी दुनिया के साथ साथ, हर भारतिय को विचलित कर रही थी, ऐसे हालात में, दुनिया के बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स, भारत को लेकर तमाम आशंकाएं जता रहे थे, लेकिन साथियों, भारत की जीज बहुत बड़ी आबादी को, हमारी कमजोरी बताए जा रहा था, उसको ही हमने अपनी ताकत बना दिया, भारत ने संबेदन सिल्टा और सहभागीता को लड़ाई का आधार बढाया, भारत ने 24 सो घंटे सतक रहते हुए, हर गटना करम पर नजर रखते हुए, सही समय पर सही फैसले लिए, तीस जनवरी को भारत में कोरोना का पहला मामला मिला, लेकिन इसके दो सब्ता से भी पहले भारत एक हाई लेवल कमिटी बना चुका था, पिछले साल आज का ही दिन था, जब हमने बाकैदा सर्वेलांच शुरू कर दिया था, 17 जनवरी 2020 वो तारिक थी, जब भारत ने अपनी पहली एड़वाईजरी जारी कर दे थी, भारत दुनिया के उन पहले देशों में से था, जिसने अपने एरपोर्ट पर यात्रियों की स्क्रीनिंग शुरू कर दी थी, साथियों, कोरोना के खिलाब लड़ाई में, भारत ने जैसी इच्छा शक्ती दिखाई है, जो साहस दिखाया है, जो सामुहिक शक्ती का परिचे करवाया है, वो आने वाली अनेग पीडियों के लिए प्रेना का काम करेगा, याद कीजिए, जनता करवियों कोरोना के विरूत हमारे समाज के सैयम और अनुसाचन का भी परिक्षन था, जिसमें हर देश वासी सफल हुआ, जनता करवियों ने देश को मनोवेज्ञानिक गुरुप से लॉकडाउन के लिए तयार गिया, हमने ताली थाली और दिया ज़ला कर देश के आत्म विश्वास को उचा रखा, करें ने समाज के लिए चुरुप से लिए करेंगी का विग झालीज है, डिए अजय हमने लिए पिए,